C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय दस, ठोस आकारों का चित्रण। दस दशमलव तीन, अपने आसपास के स्थान का प्रतिचित्रण। आप अपनी प्राथमिक कक्षाओं से ही मानचित्रों यानी मैप्स या प्रतिचित्रों के साथ कार्य करते आ रहे हैं। भूगोल यानी जियोग्राफी में आपसे मानचित्र पर एक विशेष राज्य, एक विशेष नदी, पर्वत इत्यादि का स्थान बताने को कहा गया था। इतिहास में आपसे बहुत पहले हुई घटना के स्थान को बताने को संभवतः कहा गया होगा। आपने नदियों, सड़कों, रेल लाइनों, व्यापारिक तथा अन्य बहुत से मार्गों को खींचा या उनका चित्रण किया है। हम मानचित्रों को किस प्रकार पढ़ते हैं? एक मानचित्र को पढ़ते समय हम क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं और क्या समझ सकते हैं? एक मानचित्र में कौन सी सूचनाएँ होती हैं और कौन सी सूचनाएँ नहीं होती हैं? क्या यह एक चित्र से किसी अर्थ में भिन्न है? इस अनुच्छेद में हम इन प्रश्नों में से कुछ के उत्तर ज्ञात करने का प्रयत्न करेंगे। किसी घर के मानचित्र पर गौर कीजिए, जिसका चित्र साथ में दिया गया है। आकृति दस दशमलव एक, यहाँ पर एक घर बना है, साथ में उसका मानचित्र बना है। पृष्ठ संख्या 171 इस आकृति से हम क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? जब हम कोई चित्र खींचते हैं तो हम उसकी स्पष्ट दिखाई देने वाली जानकारियों की वास्तविकता को निरूपित करने का प्रयत्न करते हैं, जबकि एक मानचित्र किसी एक वस्तु का अन्य वस्तुओं के संदर्भ में केवल स्थान दर्शाता है। दूसरी बात यह है कि भिन्न-भिन्न व्यक्ति चित्रों का एक दूसरे से पूर्णतया भिन्न विवरण दे सकते हैं, जो इस पर निर्भर करेगा कि वे घर को किस स्थान से देख रहे हैं। परंतु यह एक मानचित्र की स्थिति में सत्य नहीं है। प्रेक्षक की स्थिति कहीं भी हो, घर का मानचित्र वही रहता है। दूसरे शब्दों में, एक चित्र खींचने के लिए परिप्रेक्ष्य अति महत्वपूर्ण है, परंतु यह एक मानचित्र के लिए अनुकूल नहीं है। अब एक मानचित्र आकृति दस दशमलव दो पर गौर कीजिए।
जो एक सात वर्ष के बच्चे राघव ने अपने घर से अपने स्कूल तक के मार्ग के लिए खींचा है। आकृति दस दशमलव दो। इस आकृति में घर से लेकर दो जगहों का रास्ता बताया गया है। एक है मेरा स्कूल, दूसरा है मेरी बहन का स्कूल। इस आकृति में एक पौंड भी दर्शाया गया है। इस मानचित्र से क्या आप बता सकते हैं कि एक, राघव का स्कूल उसके घर से कितनी दूर है? दो, मानचित्र में प्रत्येक वृत्त क्या एक गोल चक्कर दर्शाएगा? तीन, घर से किसका स्कूल अधिक निकट है, राघव का या उसकी बहन का? दिए हुए मानचित्र को समझकर उपरोक्त प्रश्नों के उत्तर देना बहुत कठिन है। क्या आप बता सकते हैं कि क्यों? इसका कारण यह है कि हम नहीं जानते कि इसमें दूरियाँ सही यानी उचित प्रकार से खींची गई हैं अथवा खींचे गए वृत्त गोल चक्कर हैं या कुछ और निरूपित करते हैं। अब एक अन्य मानचित्र पर गौर कीजिए जो उसकी दस वर्षीय बहन मीना ने अपने घर से अपने स्कूल का मार्ग दर्शाने के लिए खींचा है। आकृति दस दशमलव तीन पर गौर कीजिए। आकृति दस दशमलव तीन। इस आकृति में बताया गया है कि कौन सा रास्ता आधा किलोमीटर है, कौन सा एक किलोमीटर इत्यादि। साथ में अलग-अलग चिन्ह बताते हैं कि घर कहाँ है, साबुन कहाँ है, स्कूल कहाँ है, रोड कहाँ है, तालाब कहाँ है और अस्पताल कहाँ है। यह मानचित्र पिछले मानचित्र से भिन्न है। यहाँ मीना ने भिन्न-भिन्न सीमा चिन्हों यानी लैंडमार्क्स के लिए भिन्न-भिन्न संकेतों का प्रयोग किया है। दूसरी बात यह है कि लंबी दूरियों के लिए लंबे रेखाखंड खींचे गए हैं तथा छोटे रेखाखंड खींचे गए हैं। अर्थात उसने इस मानचित्र को एक पैमाने यानी स्केल के अनुसार खींचा है। अब आप निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं। एक, राघव का स्कूल उसके निवास स्थान से कितनी दूरी पर है? दो, किसका स्कूल उनके घर से अधिक निकट है, राघव का या मीना का? तीन, मार्ग में कौन-कौन से महत्वपूर्ण सीमा चिन्ह हैं?
इस प्रकार हम यह अनुभव करते हैं कि कुछ संकेतों का प्रयोग करने और दूरियों का वर्णन करने यानी जानकारी देने से हमें मानचित्र को पढ़ने में सहायता मिलती है। ध्यान दीजिए कि मानचित्र पर दर्शाई गई दूरियाँ भूमि पर वास्तविक दूरियों से समानुपातिक यानी प्रोपोर्शनल हैं। यह एक उपयुक्त पैमाना मानकर किया जाता है। एक मानचित्र को खींचते या पढ़ते समय यह ध्यान रखना चाहिए उसे किस पैमाने से खींचना है या वह किस पैमाने से खींचा गया है, अर्थात कितनी वास्तविक दूरी को मानचित्र पर एक मिलीमीटर या एक सेंटीमीटर दूरी से व्यक्त किया गया है। इसका अर्थ है कि यदि कोई व्यक्ति एक मानचित्र खींचता है तो उसे यह निर्णय करना पड़ता है कि उस मानचित्र में एक सेंटीमीटर स्थान एक निश्चित दूरी जैसे कि एक किलोमीटर या दस किलोमीटर दर्शाता है। पृष्ठ संख्या 172। यह पैमाना एक मानचित्र से दूसरे मानचित्र में बदल सकता है, परंतु एक ही मानचित्र में नहीं बदलता है। उदाहरणार्थ, भारत के मानचित्र को दिल्ली के मानचित्र के साथ रखकर समझिए। आप ये समझेंगे कि जब मानचित्रों को विभिन्न पैमानों के अनुसार खींचा जाता है तो दो मानचित्रों में दूरियाँ बदल जाती हैं। अर्थात दिल्ली के मानचित्र में एक सेंटीमीटर स्थान भारत के मानचित्र की दूरियों की तुलना में छोटी दूरियाँ निरूपित करेगा। स्थान जितना बड़ा होगा और खींचे गए मानचित्र का साइज़ जितना छोटा होगा, उतनी ही अधिक दूरी एक सेंटीमीटर द्वारा निरूपित होगी। इस प्रकार सारांश हम कह सकते हैं, एक एक मानचित्र एक विशेष वस्तु या स्थान की अन्य वस्तुओं या स्थानों के संदर्भ में स्थिति दर्शाता है। दो, विभिन्न वस्तुओं या स्थानों को दर्शाने के लिए उपयुक्त संकेतों का प्रयोग किया जाता है। तीन, एक मानचित्र में कोई संदर्भ या परिप्रेक्ष्य नहीं होता है, अर्थात प्रेक्षक के निकट वाली वस्तुएँ उसी साइज़ में दर्शाई जाती हैं जितनी दूर वाली। उदाहरणार्थ, आकृति 10.4 को देखिए। आकृति 10.4।
यहाँ पर दो चित्र बने हैं। पहले चित्र में हम सड़क को सामने से देख सकते हैं। यहाँ सड़क बहुत छोटी लग रही है। दूसरे चित्र में हम सड़क को ऊपर से देख सकते हैं। अब सड़क बहुत बड़ी लग रही है। चार, प्रत्येक मानचित्र में एक पैमाना संबंध होता है, जो एक विशेष मानचित्र के लिए स्थिर यानी फिक्स्ड होता है। यह वास्तविक दूरियों को कागज़ पर समानुपातिक रूप से छोटा यानी कम कर देता है। इन्हें कीजिए। एक एक नगर के संलग्न मानचित्र को समझिए। आकृति दस दशमलव पाँच। आकृति दस दशमलव पाँच। यहाँ पर एक मानचित्र बना है। इस मानचित्र में कब्रिस्तान, लाइब्रेरी, कोर्ट, पुलिस थाना, झील, बस अड्डा, fire station, primary school, senior secondary school, अस्पताल, पार्क, कॉलेज, डाकघर, सामुदायिक केंद्र, जल संयंत्र, पार्क और नदी को दर्शाया गया है। ए, मानचित्र में इस प्रकार रंग भरिए, नीला जल, लाल फायर स्टेशन, नारंगी लाइब्रेरी, पीला स्कूल, हरा पार्क, गुलाबी सामुदायिक केंद्र, बैंगनी अस्पताल, भूरा कब्रिस्तान। बी, दूसरी सड़क और दानिम सड़क के प्रतिच्छेदन यानी इंटरसेक्शन पर एक हरा एक्स अंकित कीजिए। जहाँ नदी तीसरी सड़क से मिलती है, वहाँ एक काला वाई अंकित कीजिए तथा मुख्य सड़क और पहली सड़क के प्रतिच्छेदन पर एक लाल जेड अंकित कीजिए। सी, कॉलेज से झील तक के लिए एक छोटा सड़क का मार्ग गहरे गुलाबी रंग में खींचिए। दो, अपने घर से अपने स्कूल तक के मार्ग का उस पर आने वाले महत्वपूर्ण सीमा चिन्हों को दर्शाते हुए एक मानचित्र खींचिए। पृष्ठ संख्या एक सौ तिहत्तर। प्रश्नावली दस दशमलव दो। एक एक नगर के लिए दिए हुए मानचित्र को गौर से समझिए। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए।
यहाँ पर एक नगर का मानचित्र बना है, जिसमें कब्रिस्तान, पुलिस थाना, फायर स्टेशन, बस डिपो, अस्पताल, मोहल्ला, प्राइमरी स्कूल, झील, सिटी पार्क, लाइब्रेरी, बाजार, सिटी कॉलेज, मोहल्ला, सीनियर सेकेंडरी स्कूल, सामुदायिक केंद्र और जल संयंत्र को दर्शाया गया है। साथ में सड़क ए, सड़क बी, सड़क सी, सड़क D, Gandhi road, Nehru road और शास्त्री रोड भी है। ए, इस मानचित्र में इस प्रकार रंग भरिए, नीला जल, लाल फायर स्टेशन, नारंगी लाइब्रेरी, पीला स्कूल, हरा पार्क, गुलाबी कॉलेज, बैंगनी अस्पताल, भूरा कब्रिस्तान। बी, सड़क सी और नेहरू रोड के प्रतिच्छेदन पर एक हरा एक्स तथा गांधी रोड और सड़क ए के प्रतिच्छेदन पर एक हरा वाई खींचिए। सी, लाइब्रेरी से बस डिपो तक एक छोटा सड़क मार्ग लाल रंग से खींचिए। डी, कौन अधिक पूर्व में है, सिटी पार्क या बाजार? ई, कौन अधिक दक्षिण में है, प्राइमरी स्कूल या सीनियर सेकेंडरी स्कूल? दो, उचित पैमाने और विभिन्न वस्तुओं के लिए संकेतों का प्रयोग करते हुए अपनी कक्षा के कमरे का एक मानचित्र खींचिए। तीन, उचित पैमाने और विभिन्न विशेषताओं, कोष्ठक में वस्तुओं जैसे खेल का मैदान, मुख्य भवन, बगीचा इत्यादि के लिए संकेतों का प्रयोग करते हुए अपने विद्यालय परिसर यानी कंपाउंड का एक मानचित्र खींचिए। चार, अपने मित्र के मार्गदर्शन के लिए एक मानचित्र खींचिए ताकि वह आपके घर बिना किसी कठिनाई के पहुँच पाए। दस दशमलव चार, फलक, किनारे और शीर्ष। नीचे दिए ठोसों को समझिए। यहाँ पर एक घन बना है जिसका शीर्ष, फलक और किनारा दर्शाया गया है। इसके बाद एक घनाभ की आकृति बनी है। इसके बाद एक प्रिज्म जैसी आकृति बनी है। उसके बाद एक घनाभ बना है जिसके ऊपर एक प्रिज्म जैसी आकृति रखी गई है। उसके बाद एक घन बना है जिसका एक शीर्ष त्रिकोण है।
पहेली, मेरा कोई शीर्ष नहीं है, मेरा कोई सपाट फलक नहीं है, मैं कौन हूँ? यहाँ पर और भी आकृतियाँ बनी हुई हैं। पृष्ठ संख्या 174 उपरोक्त ठोसों में से प्रत्येक ठोस बहुभुजीय क्षेत्रों यानी पॉलीगोनल रीजन से मिलाकर बना है, जो उसके फलक यानी फेसेस कहलाते हैं। ये फलक किनारों या कोरों यानी एजेस में मिलते हैं, जो रेखाखंड हैं, तथा ये किनारे शीर्षों में मिलते हैं, जो बिंदु हैं। ऐसे ठोसों को बहुफलक या बहुफलकी यानी पॉलीहेड्रा कहते हैं। बाईं ओर कुछ आकृतियाँ बनी हैं, ये बहुफलक हैं। दाईं ओर कुछ आकृतियाँ बनी हैं, ये बहुफलक नहीं हैं। बहुफलक उन ठोसों से किस प्रकार भिन्न हैं जो बहुफलक नहीं यानी अबहुफलक हैं। निम्न आकृतियों का ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए। आप तीन प्रकारों के सामान्य ठोसों के बारे में जानते हैं। गोला, जिसके वक्र पृष्ठ की ओर संकेत किया गया है, शंकु, जिसके पार्श्व पृष्ठ और आधार की ओर संकेत किया गया है, बेलन, जिसके आधार और पार्श्व पृष्ठ की ओर संकेत किया गया है। उत्तल बहुफलक। आपको उत्तल यानी कॉन्वेक्स बहुभुज की अवधारणा के बारे में याद होगा। उत्तल बहुफलक की अवधारणा भी उसी प्रकार की है। बाईं ओर कुछ आकृतियाँ बनी हैं, ये उत्तल बहुफलक हैं। दाईं ओर कुछ आकृतियाँ बनी हैं, ये उत्तल बहुफलक नहीं हैं। समबहुफलक। एक बहुफलक तब समबहुफलक यानी रेगुलर पॉलीहेड्रन कहलाता है जब उसके सभी फलक सर्वांगसम सम बहुभुजों यानी रेगुलर पॉलीगन से बने हों तथा प्रत्येक शीर्ष पर मिलने वाले फलकों की संख्या समान हो। यहाँ पर एक घन बना है। यह एक समबहुफलक है। इसके सभी फलक सर्वांगसम समबहुभुज हैं। फलकों की समान संख्याओं से शीर्ष बनते हैं।
दाईं ओर एक आकृति बनी है। यह एक समबहुफलक नहीं है। सभी फलक सर्वांगसम नहीं हैं, परंतु शीर्ष फलकों की समान संख्याओं से नहीं बनते हैं। ए पर तीन फलक मिलते हैं, परंतु बी पर चार फलक मिलते हैं। पृष्ठ संख्या 175। हमारे आसपास बहुफलक परिवार यानी कुल या फैमिली में मिलने वाले दो महत्वपूर्ण सदस्य प्रिज्म और पिरामिड हैं। बाईं ओर दो आकृतियाँ बनी हैं, ये प्रिज्म हैं। दाईं ओर दो आकृतियाँ बनी हैं, ये पिरामिड हैं। हम कहते हैं कि एक बहुफल प्रिज्म होता है जब उसका आधार यानी बेस और ऊपरी सिरा यानी टॉप सर्वांगसम बहुभुज हो तथा उसके अन्य फलक अर्थात पार्श्व फलक यानी लैटरल फेसेस समांतर चतुर्भुजों के आकार के हों। इसके दूसरी ओर एक पिरामिड वह बहुफलक होता है जिसका आधार कितनी भी भुजाओं वाला एक बहुभुज होता है तथा इसके पार्श्व फलक एक शीर्ष वाले त्रिभुज होते हैं। यदि आप एक बहुभुज के सभी कोनों या शीर्षों को एक ऐसे बिंदु से मिला दें जो उसके तल यानी प्लेन में ना हो, तो आपको पिरामिड का एक मॉडल प्राप्त हो जाएगा। एक प्रिज्म या पिरामिड को उसके आधार के अनुसार नामांकित किया जाता है। इस प्रकार एक षटभुजीय यानी हेक्सागोनल प्रिज्म का आधार एक षटभुज होता है तथा एक त्रिभुजाकार पिरामिड का आधार एक त्रिभुज होता है। तब एक आयताकार प्रिज्म क्या है? एक वर्ग पिरामिड क्या है? स्पष्टतः इनके आधार क्रमशः आयत और वर्ग हैं। इन्हें कीजिए। निम्नलिखित बहुफलों के लिए फलकों यानी फेसेस, किनारों यानी एजेस और शीर्षों यानी वर्टिसेस की संख्याओं को सारणीबद्ध कीजिए। यहाँ V शीर्षों की संख्या, F फलकों की संख्या तथा E किनारों की संख्या प्रदर्शित करता है। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में छह स्तंभ हैं। पहला स्तंभ ठोस, दूसरा F, तीसरा V, चौथा E, पांचवा F जमा V, छठा E जमा दो।
स्तंभ एक, घनाभ, त्रिभुजाकार त्रिभुजाकार प्रिज्म, वर्ग आधार वाला पिरामिड, वर्ग आधार वाला प्रिज्म। आपको इस सारणी को भरना है। आप अंतिम दो स्तंभों से क्या निष्कर्ष निकालते हैं? क्या प्रत्येक स्थिति में आप F जमा V बराबर है E जमा दो अर्थात F जमा V घटा E बराबर है दो प्राप्त करते हैं? यह संबंध ऑयलर सूत्र यानी ऑयलर्स फॉर्मूला कहलाता है। वास्तव में यह सूत्र प्रत्येक बहुफलक के लिए सत्य है। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए, यदि किसी ठोस में से कोई टुकड़ा काट दिया जाए तो F, V और E में क्या परिवर्तन होता है? प्रारंभ करने के लिए एक प्लास्टिसीन का घन लीजिए तथा उसका एक कोना काटकर इसकी खोज कीजिए। पृष्ठ संख्या 176 प्रश्नावली दस दशमलव तीन। एक, क्या किसी बहुफलक के फलक नीचे दिए अनुसार हो सकते हैं? एक, तीन त्रिभुज, दो, चार त्रिभुज, तीन, एक वर्ग और चार त्रिभुज। दो, क्या ऐसा बहुफलक संभव है जिसके फलकों की संख्या कोई भी संख्या हो? संकेत, एक पिरामिड के बारे में सोचिए। तीन, निम्नलिखित में से कौन-कौन प्रिज्म हैं? एक, एक कील। दो, बिना छिली हुई पेंसिल। तीन, कागजों पर रखने का भार। चार, एक बॉक्स। चार, एक। प्रिज्म और बेलन किस प्रकार एक जैसे हैं? दो, पिरामिड और शंकु किस प्रकार एक जैसे हैं? पांच, क्या एक वर्ग प्रिज्म और एक घन एक ही होते हैं? स्पष्ट कीजिए। छह, इन ठोसों के लिए ऑयलर सूत्र का सत्यापन कीजिए। एक, दो, यहाँ पर दो त्रिविमीय आकृतियाँ बनी हुई हैं। सात, ऑयलर सूत्र का प्रयोग करते हुए अज्ञात संख्या को ज्ञात कीजिए। यहाँ पर एक सारणी बनी है। पंक्ति एक, फलक, रिक्त स्थान, पांच, बीस। पंक्ति दो, शीर्ष, छह, रिक्त स्थान, बारह।
पंक्ति तीन, किनारे बारह, नौ, रिक्त स्थान। आठ, क्या किसी बहुफलक के दस फलक, बीस किनारे और पंद्रह शीर्ष हो सकते हैं? हमने क्या चर्चा की? एक 2D और 3D वस्तुओं को पहचानना। दो, संयोजित या वस्तुओं के मेल में विभिन्न आकारों को पहचानना। तीन भिन्न भिन्न स्थानों से 3D वस्तुओं के भिन्न भिन्न दृश्य मिलते हैं। चार, एक मानचित्र एक चित्र से भिन्न होता है। पाँच, एक मानचित्र एक विशेष वस्तु या स्थान की अन्य वस्तुओं या स्थानों के संदर्भ में सही सही स्थितियाँ दर्शाता है। छह, विभिन्न वस्तुओं या स्थानों को दर्शाने के लिए मानचित्र में संकेतों का प्रयोग किया जाता है। सात, एक मानचित्र में कोई संदर्भ या परिप्रेक्ष्य नहीं होता है। आठ, प्रत्येक मानचित्र में एक पैमाना संबंध होता है जो एक विशेष मानचित्र के लिए एक ही रहता है। नौ, किसी भी बहुफलक के लिए सूत्र F जमा V घटा E बराबर है दो सत्य होता है, जहाँ F फलकों की संख्या, V शीर्षों की संख्या तथा E किनारों की संख्या को प्रदर्शित करता है। यह संबंध ऑयलर सूत्र कहलाता है। यह अध्याय यहीं समाप्त होता है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक शानू मुक्सीम, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.